कहा जाता है कि दुनिया में भगवान शरीदेव की मात्र एक ही परतीमा है जो सौयम भूमानी जाती है इसके अलावा ओर कहीं भी ऐसी परतीमा नहीं है और इस परतीमा की स्थापना भी आज से करीब 300 साल पहले ही हुई थी दरसल भगवान शनी देव यहां एक चमतकारिक रूप में प्रकट हुए थे और उस देवी चमतकार के प्रमान के तोर पर आज उस इस्थान पर जहां से यह प्रतिमा प्रकट हुई थी वहां एक कुवा बना दिया गया है जी हां हम बात कर रहे हैं इंदोर के उसी प्रसिद्ध शनी धाम मंदीर के बारे में जो जूना इंदोर यानि पुराने इंदोर शहर के मध्ध में स्थिद भगवान शनी देव का एक बहुत ही प्रसिद्ध मंदीर है जुना इंदोर यानि पुराने शहर में इस्थिद भगवान शनी देव का यह मंदिर जितना पावन है उतना ही दुनिया भर में सबसे अनोखा भी माना जाता है अनोखा इसलिए क्योंकि यहां भगवान शनी देव की प्रतिमा पर सरसो के तेल से नहीं बलकि प्रति दिन प्रतह काल दूध और जल से अभिशे किया जाता है इसके अलावा सिंदूर से भी सरंगार किया जाता है उसके बाद भगवान शनी देव की प्रतिमा को सोलह सरंगार से सजाया जाता है और फिर पूरे विधी विधान के साथ भगवान शनी देव की आरती भी की जाती है इसलिए कहा जाता है कि इस मंदिर में विराजमान भगवान शनी देव का स्वरूप बाकी के सभी मंदिरों से एकदम अलग है इन दोर में स्थित इस मंदिर में विराजित शनी महराज सही अंदाज में 16 रंगार के साथ पूरे ठाट बाट के साथ विराजमान है शनी महराज का यह एक मात्र ऐसा मंदिर है जिसमें उनकी स्वयम्भू प्रतिमा है यानि भगवान शनी देव जी यहां स्वयम्पधारे थे इसके अलावा भगवान शनी देव के इस प्रतिमा की एक सबसे बड़ी विशेष्टा यह है कि सोलस रंगार से सजने के बाद तो मानो यहां के शनी महराज क्रोध और प्रकोप के देवता नहीं बलकि खुशियों से जोली भर देने वाले करपालू शनी देव बन जाते हैं देश और दुनिया में प्रसिद्ध भगवान शनी देव का यह मंदिर आज भी किसी संस्था या फिर किसी ट्रस्ट द्वारा नहीं बलकि पंडित गोपालदास तिवारी जी के वन्शजों के द्वारा स्वनिर्मित और स्वसंचाली थे और ये वही पंडित गोपालदास प्रतिवारी जी हैं जिनके सपने में आकर भगवान सनी देव ने उनकी प्रतिमा को बाहर निकलवा कर यहां इस्ताफित करवाने की आज्यादी थी। दोर के अलावा दूर दराज से भी हजारों भक्त गणा आते हैं और भगवान शनी का विसेश अनुस्ठान करवाते हैं। माननेता है कि इस मंदिर में भगवान शनी देव के दर्सनों से ढहिया और साड़े साती जैसे पीडित लोगों को फायदा होता है और उनके जीवन की सारी समस्याएं भी धीरी-धीरे अपने आप ही दूर हो जाती हैं। देवी अहल्याबाई की नगरी कहे जाने वाले इंदोर शहर में स्थित भगवान शनी देव का यह चमतकारिक मंदीर जूनी इंदोर यानि ओल्ड इंदोर शहर में स्थित है। वर्तमान में यह मंदीर कोई बहुत बड़े आकारवाला तो नहीं है लेकिन मराठा शैली में निर्मित यह एक नकाशीदार और आकरशक मंदीर है। यह मंदीर देश भर में भगवान शनी देव के ऐसे कुल छे प्रसिद सनी धामों यानि मंदीरों में से एक है जो पूर्ण रूप से सिध्ध, प्रसिद और चमतकारिक माने जाते हैं। इन मंदीरों में सबसे पहला नाम आता है महराष्ट में स्थित सनी शिंगणापूर के सनी धाम मंदीर का। इसके बाद दूसरे सबसे प्रसिद और चमतकारी सनी धाम मंदीरों में इंदोर के इसी मंदीर का नाम आता है। यहां हर वर्स सनी जैंती के आउसर पर एक भव्य उत्सों का आयोजन किया जाता है। इस आयोजन में शामिल होने के लिए भारत के कई प्रसिद्ध संगितकार और गायक अपने सूर और संगित की प्रस्तुती द्वारान सनी देव के प्रती श्रद्धा प्रकट करते हैं। शनी जैंती के आउसर पर यहां हर वर्स शहर से ही नहीं बलकि दूर दराज से सरधालू दर्सन करने आते हैं। और यहां आयोजित होने वाले भव्य उत्सों के आयोजन का अनंद लेते हैं। तीरु नल्लर में इस्थित नवगरह मंदिरों में से एक शनी मंदिर का नाम आता है। तो अगर आपका आना जाना भी इंदोर सहर से होता है तो आप भी यहां आटो रिक्षा की सवारी करके बहुत आसानी से दर्सन करने जा सकते हैं। क्योंकि भगवान शनी देव का यह मंदिर इंदोर के रेलवे स्टेशन से मात्र 1.5 किलो मेटर की दूरी पर ही इस्थित है। जबकि इंदोर के बस अड़े से इसकी दूरी करीब 4 किलो मेटर और एरपोर्ट से इसकी दूरी लगभग 9 किलो मेटर है।